हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आज हम लोगों को stenographer का सेट नंबर सिक्स के बारे में चर्चा करना है, जिसकी शुरुआत हम लोग करेंगे। कल मैंने फोर्टी क्वेश्चंस के बारे में चर्चा किया हुआ था। आज हम लोग forty to eighty five questions के बारे में चर्चा करेंगे, जिसमें आपका नरेशन आएगा, वॉइस आएगा, रीअरेंजमेंट और क्लोज टेस्ट आएगा, ठीक है ना। इन सब के बारे में हमें आज चर्चा करना है। और आज आपको एक इन्फॉर्मेशन मुझे देना है कि stenographer के स्टूडेंट्स के लिए मैंने एक ग्रुप बनाया है, व्हाट्सएप ग्रुप। इसके बारे में हम लोग वीडियो के लास्ट में चर्चा करेंगे। तो बिना टाइम वेस्ट किए, क्योंकि आज 45 क्वेश्चन के बारे में चर्चा करना है, हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। आपको करना क्या है, वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिए, सो that मैं जितने भी वीडियोस डालूँ आपको वो मिले, ठीक है। और आपको जितने भी stenographer की तैयारी करने वाले स्टूडेंट्स हैं उन तक इस वीडियो को पहचा पहुंचाना है, ये आपका एक क्या होगा, कार्य होगा, ठीक है। चलो शुरू किया जाए। वॉइस का पहला क्वेश्चन। वॉइस करने का तरीका मैंने ऑलरेडी आपको बताया पिछले वीडियो में। कुछ नहीं करना आपको इसमें, बस टेंस देखना है। टेंस में कोई चेंज नहीं होना है, सहायक क्रिया का यूज़ करना है, वर्ब की थर्ड फॉर्म लगानी है, उसी टेंस का सहायक क्रिया होना चाहिए, ठीक है। जैसे पहला क्वेश्चन प्रेजेंट परफेक्ट, तो प्रेजेंट परफेक्ट का ही सहायक क्रिया हैज होगा, ये पैसिव में है तो एक्टिव में आएँगे तो हैज या हैव के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म, क्योंकि सब्जेक्ट यहाँ पे नहीं, इसका मतलब सब्जेक्ट कोई इनडेफिनिट होगा, ठीक है। तो पहला ऑप्शन हो नहीं सकता क्योंकि यहाँ टेलीग्राफ ऑब्जेक्ट को ही सब्जेक्ट बनाया हुआ है, ये नहीं हो सकता, ठीक है। तो समवन समवन हो सकता है, समवन के साथ हैज़ जाता है या हैव होता है। तो आपको पता है जितने भी indefinite pronoun, someone, anyone, everyone, each, ठीक है, इन सब के साथ वर्ब कैसा होता है, सिंगुलर होता है। तो ये तो नहीं हो सकता। अब इन दोनों पे आओगे, हमें एक्टिव वॉइस का सेंटेंस चाहिए, तो ऑप्शन नंबर बी होगा, ठीक है। Next question number forty two, tense पहचानिए, फटाफट करिए। Did past indefinite, was were के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म, वाज और वर के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म, दो ऑप्शन है आपके पास, ठीक है ना। इंट्रोगेटिव का अफर्मेटिव था या निगेटिव था, तो कैसा था, अफर्मेटिव था, निगेटिव वाला नहीं होगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री पे चलते हैं, फोर्टी थ्री, ठीक है। टेंस पहचानिए, डिवाइडेड, वर्ब की second form, past indefinite, active to passive जाएँगे तो वाज वर के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म, वाज वर के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म, कौन से ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर फोर्थ पे, ठीक है। अच्छा एक चीज़ तो मैं भूल ही गया, स्क्रीनशॉट आपने नहीं लिया अभी तक वीडियो का, ठीक है ना। तो पहले आप एक काम करिए, सभी क्वेश्चंस के स्क्रीनशॉट लीजिए, खुद से वो सारे क्वेश्चन लगाइए, उसके बाद आप वीडियो का सॉल्यूशन देखिए। इससे फ़ायदा ये होगा, आप गलती कहाँ कर रहे हो, आप टाइम कितना ले रहे हो, ये सारी चीज़ें देखोगे आप, ठीक है ना। अगर आपको टाइम ज़्यादा लग रहा है तो जिस तरह से मैं बता रहा हूँ उस तरह से सॉल्व करने की कोशिश करिए, टाइम आपको कम लगना चाहिए, क्योंकि एग्ज़ाम टाइम में टाइम मैनेजमेंट भी बहुत बड़ा खेल होता है, ठीक है। तो पहले एक काम करिए, सभी लोग क्वेश्चंस के स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है, उसके बाद हम लोग आगे की चर्चा करेंगे।
क्वेश्चंस आपको लगाने हैं ये सारे क्वेश्चंस, और कोशिश करना है ये 40 से 45 क्वेश्चंस करने में आपको आधे घंटे का समय लगे, 30 मिनट का समय लगे, ठीक है। 30 मिनट का समय लेके 30 से 35 मिनट का समय ले लो आप, ठीक है। इतने ही टाइम में आपको ये सारे क्वेश्चंस करने हैं, ठीक है। स्क्रीनशॉट लेते रहिए, क्वेश्चन ज़रूर सॉल्व करने के बाद ही आप लोग वीडियो देखा करिए। इससे ये होगा कि आपको जो है गलती कहाँ कर रहे हो ये देखोगे आप, ठीक है। और अपना अटेम्प्ट सभी लोग मुझे ज़रूर कमेंट किया करो। अभी तक कमेंट में केवल एक ही स्टूडेंट ऐसा है जो कमेंट करता है कि उसने कितना किया, ठीक है। मिस्टर आशीष ही ऐसे हैं जो कमेंट करते हैं। तो आप सभी से मेरा रिक्वेस्ट है कि वीडियो को अगर देख रहे हैं तो कमेंट भी करिए, ठीक है। और जितने भी स्टूडेंट आपके stenographer की तैयारी करने वाले हैं उन तक इस वीडियो को ज़रूर पहुंचाइए, ये आपका जिम्मेदारी है, ठीक है। उन तक ये वीडियो पहुंचना ही पहुंचना चाहिए, क्योंकि मैंने अभी कल देखा ऐसे कई वीडियो हैं, इस पे आज हम लोग चर्चा करेंगे अभी। ऐसे कई वीडियोस यूट्यूब पे पड़े हुए जहां एक से डेढ़ घंटे लोग ले रहे हैं और 20 से 25 क्वेश्चन एकदम फर्जी बस सॉल्व करा रहे हैं। कोई यूज़ नहीं है उतना टाइम उस पर वेस्ट करने का। आप मेरे वीडियोस उन तक पहुंचाइए, आप देखोगे कम समय में अच्छी चीज़ और बेहतर चीज़ वो पा सकेंगे। कहाँ तक हम लोगों ने बात किया था, इसका हो गया था ना, ठीक है, हो गया था ये, ये तो हो गया था। डिवाइडेड वॉज वर के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म मैंने बता दिया है ना। ऑप्शन नंबर कौन सा होगा इसका, फोर्थ। चलिए आज का क्वेश्चन नंबर 44, टेंस पहचानो, काम करो। वर्ब की second form past indefinite, was were के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म किस ऑप्शन में है, थर्ड ऑप्शन में है, लगाइए, आगे बढ़िए। ऐसे ही सॉल्व करना है आपको, ठीक है। कैन के साथ वर्ब की first form active sentence, passive में ले जाओगे can be plus verb की थर्ड फॉर्म। ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, या तो ये हो सकता है और कोई नहीं हो सकता, केवल एक ही ऑप्शन में है can be के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म, ठीक है ना। पास्ट इंडेफिनिट did not लगा मतलब पास्ट इंडेफिनिट, चेंज करोगे पैसिव में वॉज वर के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म, वाज वर के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म केवल एक ऑप्शन में है, केवल एक ऑप्शन में है, टिक करिए, आगे बढ़िए। क्वेश्चन नंबर 47, टेंस पहचानिए, will be के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म पैसिव वॉइस में है, एक्टिव में जाएगा तो विल के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, will के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म केवल एक ही ऑप्शन में और कहीं भी नहीं है, बस टिक करिए, आगे बढ़िए। क्वेश्चन नंबर 48, वर्ब की सेकेंड फॉर्म, वर्ब की सेकेंड फॉर्म मतलब पास्ट इंडेफिनिट, मतलब चेंज करोगे तो वाज वर के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म, ऐसा केवल एक ही ऑप्शन में। फर्स्ट ऑप्शन में बीइंग लगाया, अगर कॉन्टिन्यूस होगा तब बीइंग लगाओगे, इनडेफिनिट था इसलिए कौन सा ऑप्शन होगा, फोर्थ ऑप्शन होगा। क्वेश्चन नंबर 49, टेंस पहचानिए, वॉच के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म, पास्ट इंडेफिनिट का पैसिव का सेंटेंस है, एक्टिव बनाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, वर्ब की सेकंड फॉर्म का प्रयोग करेंगे, ऐसा केवल एक ही ऑप्शन में हुआ है। स्टील का सेकंड फॉर्म क्या होता है, स्टोल, थर्ड फॉर्म स्टोलन, ठीक है, ऐसा केवल एक ही ऑप्शन में हुआ है, टिक करिए और आगे बढ़िए। क्वेश्चन नंबर 50, did के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म बोले तो पास्ट इंडेफिनिट इंटरोगेटिव, बनाओगे पैसिव तो वाज वर के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म, ऐसा कहाँ हुआ है, जल्दी बताइए, क्वेश्चन ऑप्शन नंबर फोर में हुआ ऐसा। देखा? दस क्वेश्चन करने में कितना समय लगा होगा आपको? मुश्किल से दो मिनट। दो मिनट लगने हैं, अगर ऐसे करना है आपको, ऐसे ही आपको प्रैक्टिस करना है, ठीक है? कर लोगे सभी लोग? चलिए नरेशन शुरू करते हैं। नरेशन शुरू करने के पहले नियम के बारे में थोड़ी सी चर्चा हो जाए। टेंस चेंज होता है, पर्सन चेंज होता है, ठीक है? कॉमा, इन्वर्टेड कॉमा हटा के सेंटेंस के अनुसार चीज़ों को लगाते हैं। ये सारी चीज़ें आपको पढ़ी होनी चाहिए, ठीक है? टेंस किस तरह से चेंज होगा? अगर डायरेक्ट सेंटेंस प्रेजेंट में है तो इनडायरेक्ट उसी का पास्ट होगा। अगर इनडायरेक्ट सेंटेंस पास्ट में है तो उसका वापस आएँगे तो प्रेजेंट हो जाएगा, ठीक है? इसका यूज़ करेंगे, देखते हैं कैसे क्या होता है। पहला question, was going past continuous, indirect sentence है। अच्छा, डायरेक्ट इनडायरेक्ट पहचानने आता है। अगर सेंटेंस कॉमा इन्वर्टेड कॉमा में है तो वो डायरेक्ट है, उसके बाहर वाला सेंटेंस दिया हुआ है बिना कॉमा इन्वर्टेड कॉमा का तो वो क्या हो जाएगा आपका? इनडायरेक्ट है। तो ये सेंटेंस कैसा है आपका? इनडायरेक्ट है। इसको डायरेक्ट में ले जाना है तो पास्ट कॉन्टिन्यूअस है तो वापस आएगा तो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस। कौन सा ऑप्शन है? एक ही ऑप्शन है आपके पास, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू पे चलते हैं। सेंटेंस में कॉमा इन्वर्टेड कॉमा का प्रयोग नहीं किया है, इसका मतलब कैसा वाक्य है? इनडायरेक्ट। टेंस क्या है? पास्ट परफेक्ट। या तो वो पास्ट इंडेफिनिट होगा या तो वो क्या होगा? पास्ट परफेक्ट होगा। तो फिलहाल पास्ट परफेक्ट है तो उसको टिक करिए, आगे बढ़िए। Question number fifty three, fifty three में टेंस पहचानिए। आर के साथ वर्ब की I N G form लगी है, continuous form, present continuous, direct sentence है, इनडायरेक्ट में जाएगा तो उसी का पास्ट कॉन्टिन्यूअस हो जाएगा, ठीक है। पास्ट कॉन्टिन्यूअस मतलब वाज वर के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म, ऐसा एक ही ऑप्शन में है, टिक करिए और आगे बढ़िए। चलते हैं आज के क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर पे। सभी को समझ में आ रहा है, मज़ा आ रहा है सभी को? ठीक है, अगर ऐसा है तो आप लाइक सब्सक्राइब शेयर करते रहिए। वीडियोस को stenographer वालों तक पहुंचाना आपका एक जिम्मेदारी है, ठीक है। फ़ीस के रूप में अगर आप, आप मुझे कुछ देना चाहते हैं तो आपको यही देना है कि इस वीडियो को आपको stenographer तक की तैयारी करने वाले जितने भी बच्चे हैं उन तक पहुंचाना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर, टेंस पहचानिए क्या है ज़रा। तो हु के साथ क्या लगा है? हु के साथ इज़ लगा हुआ है। Who is the conductor of this bus. Change करोगे तो who was हो जाएगा, लेकिन ये जब चेंज करोगे डायरेक्ट को इनडायरेक्ट में जब चेंज करते हैं इंटरोगेटिव सेंटेंस को, तो वो सिंपल स्ट्रक्चर में आ जाता है। सिंपल स्ट्रक्चर कहने का मतलब होता है कि सब्जेक्ट के तुरंत बाद क्या आएगा, क्वेश्चन वर्ड जो भी होगा, क्वेश्चन वर्ड के बाद सब्जेक्ट आएगा, सब्जेक्ट के बाद वर्ब आएगा और वर्ब के बाद क्या आएगा, ऑब्जेक्ट। तो ये जो वर्ब हेल्पिंग वर्ब होगा वो सब्जेक्ट के बाद आएगा। क्वेश्चन वर्ड के तुरंत बाद क्या आना चाहिए आपका, सब्जेक्ट आना चाहिए। तो हु के बाद कंडक्टर आएगा, कंडक्टर के बाद वॉज आएगा, ठीक है। अब ये आपको खोजना है ऐसा कहाँ हुआ है। पहले वाक्य में ऐसा बिल्कुल है, ठीक है। सेकंड में हु के बाद वॉज आ गया, नहीं हो सकता है। थर्ड में भी ऐसा है, ठीक है, और फोर्थ में भी ऐसा है। तो अभी तीन ऑप्शन आपके फंसे हुए हैं, एक ही ऑप्शन अभी तक क्लियर हुआ जो कि नहीं होगा, वो कौन सा था आपका, एक मिनट, हाँ तो एक ऑप्शन तो आपने काट लिया, पहला ऑप्शन बिल्कुल नहीं हो सकता क्योंकि सॉरी सेकंड ऑप्शन नहीं हो सकता, सेकंड ऑप्शन आपका बिल्कुल नहीं हो सकता। पहले क्वेश्चन में देखते हैं क्या है, इंट्रोगेटिव है तो पहली बात तो सेट तो नहीं होगा क्योंकि वो इंट्रोगेटिव का सेंटेंस है, आपको दिख रहा होगा यहाँ पे सिंबल, तो फर्स्ट तो बिल्कुल सेट नहीं होना, इन्हीं दोनों में से एक होना है। क्या हु के साथ वेदर लगा सकते हो? बिल्कुल नहीं। वेदर और इफ़ का प्रयोग तभी करेंगे जब sentence interrogative sentence helping verb से शुरू हो। तो बचा क्या? पहला ऑप्शन, चौथा ऑप्शन खत्म। ठीक है ना, सभी लोग समझ गए? किसी को कोई डाउट? आगे बढ़े, क्वेश्चन नंबर 55 पे चलते हैं। टेंस तो पहले पहचानो, present indefinite direct sentence change करोगे तो past indefinite indirect sentence, was were के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म, नहीं ये मैं वॉइस में चला गया, ठीक है। तो do you know को प्रेजेंट इंडेफिनिट से हम लोग किसमें ले जाएँगे? पास्ट इंडेफिनिट में ले जाएँगे। ऐसा केवल एक ही ऑप्शन में है, वो है option number first. Past indefinite मतलब वर्ब की सेकंड फॉर्म, वाज वर के साथ थर्ड फॉर्म वो पैसिव में होता है। तो प्रेजेंट इंडेफिनिट को हम लोगों ने किसमें चेंज कर दिया? पास्ट इंडेफिनिट में। एक ही ऑप्शन पास्ट इंडेफिनिट में है ही, वो है third option, sorry fourth option. Third जो है वो पैसिव में है, तो पैसिव नहीं बनाना, हमें इनडायरेक्ट बनाना था, ठीक है। चलो next question number 55, tense पहचानिए। डायरेक्ट सेंटेंस है, डायरेक्ट सेंटेंस में आपका क्या लगा हुआ है? माइट, ऑलरेडी पास्ट में है, माइट का और कोई पास्ट बनता नहीं है, माइट है तो माइट ही रहेगा, ठीक है। पहला ऑप्शन बिल्कुल नहीं हो सकता, सेकंड ऑप्शन प्रेजेंट फॉर्म में है, नहीं हो सकता, पास्ट फॉर्म में लेके चलना है, इन दोनों में से एक होना है। माइट के साथ बी लगाना यह ऐसा पैसिव वॉइस में होता है, नरेशन में ऐसा नहीं हो सकता है, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। माइट के साथ बी लगाना ऐसा किसमें होता है? पैसिव में होता है। वैसे भी वर्ब की आईएनजी कर दिया, कॉन्टिन्यूस बनाया, टेंस नहीं चेंज होगा, यहाँ पे ऑलरेडी पास्ट में है तो पास्ट में ही रखना है आपको, ठीक है। तो option number C. Question number 57, what is your name, change करोगे तो what my name was हो जाएगा, what my name was, is changes into was, और वाट के तुरंत बाद क्या आएगा? सब्जेक्ट आएगा। अभी मैंने बताया ना इंट्रोगेटिव वर्ड के बाद तुरंत सब्जेक्ट आएगा, फिर वर्ब आएगा। तो वाट के बाद my name आएगा और वो इज क्या हो जाएगा? Was. What my name was कहाँ पर है? ऑप्शन नंबर फर्स्ट में है। What my name was option number second में है। ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता। अब दोनों में से कौन सा होगा? क्योंकि इंटेरोगेटिव सेंटेंस है इसलिए टोल्ड नहीं होगा, क्या होगा? आस्क हो जाएगा, ठीक है। तो option number B is the correct answer.
Question number fifty eight, do you play cricket, present indefinite, change किसमें होगा? पास्ट इंडेफिनिट में, वेदर के साथ वर्ब की सेकंड फॉर्म, सारे ऑप्शन में है, सारे ऑप्शन में है। इंटरोगेटिव है, इंटरोगेटिव है तो आपको पता है टोल्ड तो भैया नहीं हो सकता, टोल्ड तो नहीं हो सकता, आस्क में से ही एक होना है। चेंज ऑफ पर्सन चेक कर लो, change of person second person object के अनुसार चेंज होगा, आई आएगा तो ना तो ही हो सकता है ना तो ही हो सकता है, चौथा ऑप्शन। तो जहाँ टेंस चेंज करेगा वहाँ आपको चेंज ऑफ पर्सन यूज़ कर लेना है, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा का यूज़ करना है, तमाम चीज़ों का यूज़ करके आप क्वेश्चंस को फटाक से बता सकते हो। क्वेश्चन नंबर 59 पे चलते हैं हम लोग। टेंस पहचानिए, इंटरोगेटिव सेंटेंस है, इंटरोगेटिव का पास्ट इंडेफिनिट है, चेंज होगा तो इंटरोगेटिव का सिंपल पास्ट इंडेफिनिट कर, सॉरी पास्ट इंडेफिनिट किसमें बदलता है? पास्ट परफेक्ट में बदलता है। लेकिन यहाँ अगर आप ऑप्शन देखोगे सारे ऑप्शन को उसने पास्ट इंडेफिनिट में ही रखा है, लेकिन ऐसा करना नहीं चाहिए। बेसिकली ये क्वेश्चन क्या होना चाहिए, गलत होना चाहिए, इस पर एक नंबर सबको देना चाहिए, लेकिन फ़िलहाल ऐसा अभी हमें करना है। एग्जाम में अगर ऐसे क्वेश्चन आपके आए हैं तो आप छोड़िएगा नहीं, उसको क्विट नहीं करिएगा, आप उसको कर दीजिए, वो नियम अप्लाई करिए, टेंस का चेंज मत करिए, पास्ट इंडेफिनिट में रहने दो, लेकिन क्वेश्चन वर्ड के तुरंत बाद आपका सब्जेक्ट आना चाहिए। क्वेश्चन वर्ड के तुरंत बाद आपका क्या आना चाहिए, सब्जेक्ट होना चाहिए। ऐसा एक ही ऑप्शन में है, उसको टिक करिए, और आयोग ने सी ऑप्शन ही सही दिया है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो कभी-कभी ऑप्शन के अनुसार भी हमें नियम को हटा के ऐसे करना पड़ता है। आया हुआ क्वेश्चन आपके सीपीओ मेंस का ये क्वेश्चन है। ठीक है, question number sixty, will you sleep, will you step with me into the garden, तो ये चेंज हो जाएगा वुड में, है ना, किसमें चेंज होगा आपका, वुड में चेंज होगा। ऐसा चारों ऑप्शन, तीन ऑप्शन है, ये भी हो सकता है रिक्वेस्ट फॉर्म में, क्योंकि ये रिक्वेस्ट की भी भावना है, तो चारों अभी हो सकते हैं। ठीक है, अब आपको देखना है क्या होगा। तो सब में सब्जेक्ट भी सेम रखा हुआ है, सेट को आस्क करना है या रिक्वेस्ट कर, सेट को सेट नहीं रख सकते। इंट्रोगेटिव सेंटेंस में रिपोर्टिंग वर्ब सेट या सेट टू को हम लोग आस्क या आस्क में चेंज करते हैं। अगर यहाँ पे रिक्वेस्ट की भावना है तो रिक्वेस्ट भी कर सकते हो, तो उनको दोनों देखना पड़ेगा। ठीक है, पहला सेंटेंस है I ask the boys, ठीक है, इफ़ या वेदर लगा दिया, सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अनुसार ही हो गया, वुड के साथ वर्ब की third form, sorry first form, with into the garden, तो फर्स्ट तो बिल्कुल सही लग रहा है, लेकिन अभी फोर्थ भी चेक कर लो। I requested the boy, ठीक है, इंपरेटिव सेंटेंस को कॉमा इन्वर्टेड कॉमा हटा के टू लगता है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगता है, with me in the garden, बस यही एक गलत कर दिया। अगर यही इनटू किया, क्योंकि क्वेश्चन में इनटू लिखा हुआ है, अगर यहाँ इनटू लिखा होता तो ऑप्शंस डी भी आपके सही हो सकते थे।
तो इसी वजह से ऑप्शन डी आपका गलत होगा और सही आंसर क्या होगा? पहला ऑप्शन, ठीक है। तो नरेशन के ये दस क्वेश्चन आपके क्या होते हैं? समाप्त होते हैं, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं रीअरेंजमेंट पे, जो कि stenographer पे आ, में पाँच क्वेश्चन आपके आने हैं और ये पाँचों क्वेश्चन आपको बिल्कुल सही करना है, ठीक है। इसको करने का मैं आपको तरीका बताता हूँ, दो तीन तरीके हैं जिनको मिलाकर आपको इसको करना है, ठीक है। तो उम्मीद है इन पाँचों क्वेश्चन में हम लोग दोनों तीनों तरीकों के बारे में चर्चा कर लेंगे, ठीक है। आपको नोटिस करना है वो दो तीन तरीके क्या हैं। पहला तरीका ये है कि आप चेक किया करो कि सेंटेंस के अंतिम में क्या आ सकता है, और वो डायरेक्ट सेंटेंस से नहीं, इन ऑप्शन से चेक किया करो। आप देख रहे हो सेंटेंस के अंतिम में या तो क्यू लिखा है या आर लिखा है या पी लिखा है, ठीक है। इसका मतलब लास्ट में तो यस नहीं आएगा, लास्ट में तो यस नहीं आना है आपका, ठीक है। अच्छा, अब लास्ट में पी क्यू आर में से ज़रा देखो क्या बन सकता है। आपने सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट जानते ही हो, तो आपको देखना है सेंट के सेंटेंस के लास्ट में क्या रखा जा सकता है। अगर हम लोग आर को लास्ट में रखें, ही टोल्ड अस अबाउट, तो क्या वाक्य वहाँ पे ख़त्म होगा? लास्ट में रखने का मतलब वाक्य खत्म होना चाहिए, कोई ऐसा वर्ड आना चाहिए जिसके साथ वाक्य खत्म। अबाउट के बाद अब जाहिर सी बात है कुछ ना कुछ आना चाहिए, तो आर तो बिल्कुल नहीं हो सकता। टू मेक, अब टू मेक के बाद भी कुछ ना कुछ आपको चाहिए, तो ये भी नहीं हो सकता। न्यू कॉन्टैक्ट के साथ आप सेंटेंस को ख़त्म कर सकते हो, इसका मतलब सेंटेंस के लास्ट में अगर आने का चांस है तो क्या है, वो क्यू है। इसलिए हम लोग इन तीनों को ना पढ़ के पहले क्या पढ़ेंगे, पहला ऑप्शन ही पढ़ेंगे, और लगभग वही सही भी होगा, लेकिन एक बार हम लोग क्या करेंगे, इसको चेक कर लेते हैं पढ़ के। पहला ऑप्शन आर के साथ सेंटेंस को शुरू करिए, ही टोल्ड अस अबाउट, ठीक है, he told us about, are के बाद एस लिखा, ऑप्शन से इसको करिए, he told us about the trip, ठीक है, देखो सही बना, told us about the trip and that, and that, इसके बाद P, he had manage to make important new contacts, देखो सही बन गया। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, ऑप्शन नंबर ए। 61 का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। सभी को समझ में आ रहा बात? हाँ, चलो 62 पे चलते हैं। लास्ट में आने के चांसेस क्या हैं, एस पी, केवल एस और पी ही लास्ट में आ सकता है, क्यू और आर लास्ट में नहीं आएगा। तो इन दोनों में से चेक करो जरा कौन सा आपको लग रहा है कि लास्ट में आ सकता है। पहला अ कार इज़ मोर रिलायबल, क्या ये आएगा, या फॉर्म ऑफ ट्रांसपोर्ट ये आएगा। तो आप अगर देखो तो आपको बेटर ऐसे ही लग रहा होगा, ठीक है। फिर भी अगर आपको डाउट है, फिर भी अगर आपको डाउट हो तो इन दोनों को पढ़ लेते हैं, ठीक है। पहले एस वाला ज़्यादा सही लग रहा तो हम लोग एस को ही पढ़ते हैं, ठीक है। एस को हम लोग पढ़ते हैं, उसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं, ठीक है।
उठ के तब। चलिए पढ़ते हैं क्यू आर पी एस, ठीक है। क्यू आर पी एस अगर हम लोग पढ़ेंगे तो is an entertaining, तो क्या क्यू के साथ वाक्य शुरू होगा? बिल्कुल नहीं हो सकता। एस के साथ पढ़ के देखिए, फॉर्म ऑफ ट्रांसपोर्ट नहीं हो सकता, ठीक है। एस के साथ दो सेंटेंस था, ठीक है। अब पी के साथ पढ़िए, a car is more reliable, a car is more reliable, Q के बाद R, although a pony, a pony is an entertaining form of transport. कह रहा है कि कार ज़्यादा रिलायबल होता है, यद्यपि पॉनी क्या है, एक इंटरटेनिंग फॉर्म ऑफ क्या है, ट्रांसपोर्ट। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका option number C. Question number sixty three पे चलते हैं। लास्ट में दिया है पी आर एस, लास्ट में क्या दिया है, पी आर एस। देखते हैं क्या हो सकता है। S the friendliest creature in the sea हो सकता था। P have been common since Roman times, ये भी हो सकता था। R and stories of them helping drowning sailors, तीनों ऐसे वाक्य लग रहे हैं जिससे वाक्य खत्म हो सकता है। अगर ऐसा ये फॉलो ना कर पाओ तो आप देखो वाक्य शुरू किससे कर सकते हो, ठीक है। चलिए वाक्य को शुरू देखते हैं किससे। क्या पी से वाक्य शुरू होगा? डायरेक्ट वर्ब से have been common, बिल्कुल नहीं हो सकता, इसका मतलब ये ऑप्शन तो नहीं होगा। क्यू से डॉल्फिन्स आर रिगार्डेड एज, तो हो सकता था डॉल्फिन्स के बारे में यहाँ बात करनी है तो हो सकता था ये ऑप्शन रोक लो। आर के साथ क्या एंड के साथ वाक्य शुरू होगा? बिल्कुल नहीं होगा। S the friendliest creature in the sea, ये हो सकता था। तो हमको पढ़ने बस दो हैं। ऐसा अक्सर आपका रीअरेंजमेंट हुआ, दो ऑप्शन आप बहुत ईजिली कट कर सकते हो, और ऐसा ज़रूर किया करो, वो दो ऑप्शन कट किया करो, दो में से एक आप पढ़ के चेक कर लिया करो, ठीक है। चलो पहले हम लोग क्यू पढ़ते हैं, अगर उस पर नहीं हुआ तो यस हमारा आंसर हो जाएगा। क्यू के साथ पढ़ के चेक करिए। डॉल्फिन्स आर रिगार्डेड एज, क्यू के बाद एस है, ठीक है, इसी क्रम में पढ़ना है आपको, इसी क्रम में। तो dolphins are regarded as the friendly, friendliest creatures in the sea and stories of them helping drowning sailors, sailors के बाद प्लूरल नाउन हैव आना चाहिए था, sailors have been common since Roman times, बिल्कुल सही बन रहा है ना। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका इसका सेकंड ऑप्शन, ठीक है। आप फोर्थ पढ़ के देख लो, अगर आपको लगता है कि फोर्थ हो सकता है तो पढ़ के देख सकते हो। एस से सेंटेंस शुरू करो, the friendliest creatures in the sea have been, तो नहीं हो सकता। कॉमन सिंस रोमन टाइम्स, कुछ मतलब उसका नहीं बनेगा। इसके बाद इस सेंटेंस का कोई मीनिंग बन रहा है? नहीं बनेगा, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर 64, सेंटेंस के अंत में आया है क्यू या आर या एस, ठीक है। और शुरुआत में चेक कर लो, अगर आप चाहे आप शुरू से चेक कर लो चाहे आप लास्ट, दोनों में से कोई भी पहले आप चेक कर सकते हो, ठीक है। अगर हम लोग एस को देखें, अगर वाक्य क्या एस से शुरू हो सकता है या पी से, चलो चेक कर लेते हैं। द ड्रामा हो सकता था पी से शुरू, वाक्य आपका पी से शुरू हो सकता था। क्यू कॉस्ट्यूम्स एंड एक्टिंग्स, चलिए ये भी मान लेते हैं हो सकता है। थिएटर्स और ये भी, तो आप देखोगे कि शुरू से आप चेक करोगे तो सारे बन लगभग लगभग एस को छोड़ के सभी बन सकते थे, या एस भी आप बना सकते हो जीरेंट के रूप में नाउन। ख़त्म अगर करना चाहेंगे तो कॉस्ट्यूम्स एंड एक्टिंग्स हो सकता था। आर के साथ अगर देखोगे सीनरी के बाद कॉमा लगा है, सीनरी के बाद कॉमा लगा है तो आर तो लास्ट में बिल्कुल नहीं आएगा, इसका मतलब इसके बाद और चीज़ें आनी है, तो आर तो नहीं हो सकता। एस में एलिमेंट के बाद ऑफ लगा हुआ है, एस भी आपका नहीं हो सकता। अब बनने इन दोनों में से कोई एक है तो बस दो पढ़ के चेक कर लो। देखा ना, पहला option S R P Q पहले चेक कर लेते हैं हम लोग। S using the primary element of theatre such as scenery the drama. अब सीनरी के बाद the drama in opera is presented, costume and acting बनेगा नहीं, ठीक है, मीनिंग आपका कंप्लीट नहीं होगा, इसका मतलब हमारा बी ऑप्शन सही होगा। पढ़ के चेक कर लो। The drama in opera is present, इसको पढ़ के जरूर चेक कर लिया करना भाई, ठीक है, अदरवाइज गलती आप कर जाओगे। गलती आपको बिल्कुल नहीं करनी है। जहाँ एक तरफ आपने नरेशन और वॉइस इतना तेज़ी से सॉल्व किया, वहाँ अगर आप पी क्यू आर एस में थोड़ा सा टाइम दे दे रहे हो, एक दो मिनट ज़्यादा, तो कोई बुराई नहीं है, लेकिन पाँच के पाँचों आपको सही करना ये टारगेट होना चाहिए, ठीक है। तो drama in opera is presented using the primary element of costumes, है ना, primary element of theatre such, अच्छा primary element of theatre such as scenery, costumes and acting, ठीक है। तो आप पढ़ के भी देखोगे तो बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव पे, ठीक है। अगर सेंटेंस की शुरुआत देखा जाए तो शुरुआत क्या पी से होगा, ऑफ से शुरुआत होगा? नहीं होगा, इसका मतलब पी ऑलरेडी आपके पास है भी नहीं। It and के साथ क्या वाक्य शुरू होगा? नहीं होगा। क्या ऑफ के साथ वाक्य शुरू होगा? नहीं होगा। अब बचा क्यू, मतलब वाक्य तो आपको क्यू से ही शुरू करना है क्योंकि पी ऑप्शन में है नहीं, तो क्यू के साथ हम लोग वाक्य को शुरू करके देख लेते हैं। अब एक चीज़ और देख सकते हो, क्यू वाले ऑप्शन में लास्ट में एक में पी है, एक में आर है, आप चेक कर लो दोनों में से कौन हो सकता है। Of the machinery used in the industry या फिर and also material of making, ठीक है। चलो पढ़ के देख लेते हैं। क्यू के साथ पहले पहला वाक्य पढ़ते हैं, तो पढ़ेंगे तो क्या लिखा हुआ है, it has its own sources of, sources के बाद ऑफ बनता है, of power light and heat, उसके बाद खुद का सोर्स है पावर लाइट और हीट का। फिर आर पढ़ोगे, and also the material for making of the machinery, making of the machinery बिल्कुल सही बन रहा है, making of the machinery used in the industry बिल्कुल सही लगा दीजिए।
वहीं आप चौथा पढ़ते तो क्या होता, अगर हम लोग ये वाला ऑप्शन पढ़ें क्यू पी एस आर, तो पढ़ेंगे तो it has its own source of the machinery, machinery का सोर्स उसके अंदर खुद ही है। ऐसा हो सकता है क्या कि मशीनरी जितने भी उसका सोर्स उसके अंदर खुद हो? नहीं हो सकता, ठीक है। तो आप इसको पढ़ के देखोगे तो ये मीनिंग इसका कंप्लीट नहीं होगा। तो ऑप्शन कौन सा होगा आपका 65 का पहला ऑप्शन। तो इस तरह से आपको रीअरेंजमेंट करने होते हैं, कुछ ऑप्शन की यूज़ करने पड़ते हैं, कुछ ग्रामर का यूज़ करना पड़ता है, और सेंस तो आपको यूज़ करना ही करना है, ठीक है। चलिए अब आज हम लोग शुरू करते हैं क्लोज टेस्ट, ठीक है। हाँ, क्लोज टेस्ट के बारे में मैंने बताया था कि ऑप्शन पे जाने के पहले आप खुद एक वर्ड यूज़ किया करो, खुद के मन में एक वर्ड क्या किया करो, कल्पना किया करो कि वहाँ पर क्या हो सकता है, फिर आप ऑप्शन पे जाओगे तो आपके लिए ज़्यादा आसान होगा, ठीक। तो लाइन पढ़ेंगे हम लोग, पहला लाइन। वीडियो लंबा है तो थोड़ा समय तो आपको देना पड़ेगा, फिर भी मैं कोशिश करता हूँ कि आपका बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो, कम समय में ही आप चीज़ों को कर ले जाएँ, ठीक है। My parent dash to Canada in nineteen ninety ninety, जब तक ला, लाइन कंप्लीट आप समझ नहीं जाओ उसको पढ़ो आप। My parent dash to Canada in nineteen ninety in order to escape the dash of the Chinese government. रोक लो यहाँ पे सेंटेंस अब। तो आप लाइन का मतलब समझोगे, मेरे माता पिता जो है कनाडा से 1990 में कनाडा आए। क्यों ऐसा किया उन्होंने? क्योंकि स्केप, स्केप मतलब होता है बच निकलना। किससे बच निकलना? चाइनीज़ गवर्नमेंट के, मतलब चाइनीज़ गवर्नमेंट उनके साथ बुरा रवैया अपना रहा था, जिसके कारण वो चाइना से कहाँ आ गए? भाई आप इंडिया से कहीं और देश में जाना चाहोगे तो कब जाना चाहोगे? जब आपको यहाँ पर, तो चाइना से कनाडा जा रहा है, मतलब चाइना गवर्नमेंट उनके साथ बुरा बर्ताव कर रहा है, इसलिए वो कहाँ चले गए? कनाडा आ गए। तो एक दूसरे से एक देश से दूसरे देश में जाने को क्या कहते हैं? प्रवास करना बोलते हैं, मतलब इमिग्रेट करना होता है, ठीक है। तो लाइन क्या हो जाएगा? My parents immigrated to Canada, मतलब वो कहाँ आ गए? कनाडा आ गए in 1990 in order to escape the dash of the Chinese government. Chinese government की किससे? डेमोक्रेसी। डेमोक्रेसी देते तो भैया तुम चाइना में ही रहे होते, रिपब्लिक देते तो भी तुम चाइना में रहते, मोनार्ची अराजकता ये हो सकता था, या टायरेनी। तो किससे? चाइनीज़ गवर्नमेंट के टायरेनी। टायरेनी मतलब था जुल्म व अत्याचार से वो क्या हुए, थक कर कहाँ भाग आए वो? कनाडा इमिग्रेट कर चुके, ठीक है। तो इसका होगा डी ऑप्शन, उसका होगा बी ऑप्शन। अब हम लोग चलते हैं 68 पे, ठीक है। Government and to build a better dash in Canada. Better क्या? तो आप मन में सोचो बेटर लाइफ है ना। कनाडा क्या हुआ कि चाइनीज़ गवर्नमेंट के टायरेनी से बचने के लिए वो कनाडा इमिग्रेट किए, क्या करने के लिए? ताकि उनकी एक अच्छी ज़िंदगी कनाडा में बन सके। तो अच्छी ज़िंदगी के लिए क्या हो सकता था? लाइफ।
Better life in Canada. After listening to their stories, मतलब जब हमने उसकी कहानी सुनी है ना, उनके मेरे पेरेंट्स की, after listening to their stories of dash and frustration, frustration एक नेगेटिव वर्ड है तो जाहिर सी बात है उस, उन्होंने कहानी सुनाई होगी माता पिता ने कि वहाँ पे क्या क्या प्रॉब्लम्स हुई थी, है ना। तो कुछ ऐसा ही ऑप्शन आपको 69 में लेके चलना है। हार्डशिप मतलब कठिनाइयाँ हो सकता है, कठिनाइयाँ और फ्रस्ट्रेशन हो सकता था। ट्रैवल्स के बारे में नहीं पूछा जाएगा, डिस्टेंस के बारे में नहीं बता रहा, डाउट के बारे में नहीं। वहाँ वो क्या बताएँगे कि उन्हें वहाँ पे क्या भाई, अगर आपके देश में कोई दूसरे देश से आकर आपके घर पे आता है, आपके पेरेंट्स कहीं और से आते हैं, तो वो आप पूछोगे कि ऐसा क्या हुआ कि आपको वो देश छोड़ना पड़े, तो वो क्या बताएँगे, वहाँ ये ये प्रॉब्लम्स होती थी, वहाँ बड़ी फ्रस्ट्रेशंस थी, है ना। तो वहाँ पे आंसर क्या होगा आपका 69 का ए ऑप्शन होगा। I realised how dash I was to be living in the country. और ये सुनने के बाद मुझसे क्या रियलाइज हुआ कि मैं कितना भाग्यशाली हूँ, फॉर्चुनेट हूँ कि इस देश में रह रहा हूँ, है ना, जहाँ उसके माता पिता वापस आए। तो उसको ये स्टोरी सुनने के बाद एहसास हुआ, I realised how dash I was to be living in the country. तो वो क्या रियलाइज़ कर रहा है कि वह कितना क्या है, फॉर्चुनेट है। तो 70 का क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ते हैं हम लोग 71 पे चलते हैं। I realised how fortunate I was to be living in the country. I now call dash. तो उसने फिर क्या याद किया, कॉल का मतलब बुलाना नहीं, याद करना। उसने क्या याद किया, अपना घर याद किया, अपना होम। हाउस नहीं होगा, बेसिकली हाउस जो होता है वो रेंट के लिए होता है, होम आपका नेटिव प्लेस जो होता है उसके लिए हम लोग किसका प्रयोग करते हैं, होम का प्रयोग करते हैं। तो I call home when the day came to dash my homeland. ठीक है, उसने किसकी याद की, घर की याद की। कब, जब वो दिन आया, वो दिन आया जब वो अपने होमलैंड क्या किया, वापस आया। वापस आने का मतलब क्या हो जाएगा, रिटर्न। देखो इस तरह से जब भी आप मीनिंग खुद से सोच लोगे ना, तो आपको बस ऑप्शन पे आके वो वर्ड खोजना होगा। The day came to return my homeland, I felt uncertain. I felt uncertain, उसे कैसा महसूस हो रहा था, अनसर्टेन मतलब अनिश्चितताएँ कुछ बनी हुई थी उसके मन में, दुविधा था, डाउट था। तो अनसर्टेन एंड डैश, अब अनसर्टेन जैसा ही एक वर्ड हमको 73 में फिल करना है। ठीक है, अनसर्टेन है तो क्या स्टेबल होगा, नहीं होगा। शांत होगा भाई, आपके मन में चिंताएँ बनी हुई तो क्या आप शांत रह पाओगे, नहीं। क्या आप फ्यूरियस होगे, क्रोध में आ जाओगे, नहीं। कैसे होगे आप, नर्वस होगे। जब किसी चीज़ को लेके अगर आप अनसर्टेन हैं, कंफर्म नहीं है, डाउट में है, तो इस, आप किस में रहोगे, नर्वस रहोगे। तो I felt uncertain and nervous, there were many dash racing through my dash. तो उसके मन में क्या चल रहा था, काफ़ी कुछ चीज़ चल रहा था। तो माई के जगह, माई के बाद क्या आएगा, माइंड, ये तो तय है। Were racing, sorry, there were many dash, many क्या, मेनी Conditions, converts, connections, concerns. तो उसके मन में कई चिंताएँ चल रही थी, तो चिंताओं के लिए क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। तो उसके मन के लिए क्या हो जाएगा? इन my mind. 74 का ए होगा और 75 का बी, ठीक है। इस तरह से आपको क्लोज टेस्ट करने ही करने हैं। एक दो गलतियाँ क्लोज टेस्ट में आपसे हो सकती है, उसमें आपको परेशान नहीं होना है। अगर 20 क्वेश्चन आपके क्लोज टेस्ट से है तो आपको कोशिश करना है मिनिमम 15 आप इसमें यहाँ से मेंटेन करो, ठीक है, क्योंकि काफ़ी क्लोज होता है इसलिए इसका नाम भी क्लोज टेस्ट है, तो एक दो गलतियाँ इसमें हो जाती है। चलिए अगला जो क्लोज टेस्ट है यह है फियर और एंग्जाइटी के बीच में। हमेशा याद रखिए क्लोज टेस्ट पढ़ने के पहले क्लोज टेस्ट है किस पे वो ज़रूर, वहाँ पे क्लोज टेस्ट किस किस पे था, उसके माता पिता के इमिग्रेशन पे था कि क्यों वो वहाँ से इमिग्रेट किए, ठीक है, उसका नेटिव प्लेस कितना इंपॉर्टेंट है, कितना महत्वपूर्ण होता है, कितना फॉर्चुनेट था, उस पर था। अभी जो हम लोग चर्चा करेंगे वो किस पे करेंगे, फियर और एंग्जाइटी। अगर आपके अंदर डर है, व्याकुलता है, एंग्जाइटी मीन्स क्या होता है, व्याकुलता है, तो क्या होगा, इसके बारे में चर्चा करते हैं, ठीक है। तो 30 मिनट ऑलरेडी हो चुका है, लेकिन अभी हम थकेंगे नहीं, वीडियो कंटिन्यू हमारा चलता रहे।
क्लोजेस्ट नंबर सेकंड हम लोग शुरू करते हैं, फियर एंड एंग्जाइटी या डैश फॉर्म ऑफ will. कैसा फॉर्म है भाई? डर और व्याकुलता। अगर आपके अंदर डर है तो जाहिर सी बात है व्याकुलता अपने आप आ जाएगी, है ना। तो आप नहीं भी चाहोगे तो भी वो आ जाएगी, जानबूझ कर आ जाएगी, ठीक है। तो यही बात है, अगर आपके अंदर फियर है तो क्या होगा आपका, एक मिनट जल्दी करो यार। तो अगर आपके अंदर फियर है तो जाहिर सी बात है एंग्जाइटी जानबूझकर अपने आप आ जाएगी, आप नहीं भी चाहोगे तो भी आप व्याकुल हो जाओगे, ठीक है। तो fear and anxiety are dash form of will, ठीक है। एक्सेप्टेड स्वीकारा हुआ फॉर्म है जी नहीं, एक्सेप्ट यहाँ पे नहीं होगा, यूनिक भी नहीं होगा, डिफरेंट तो बिल्कुल नहीं हो सकता। क्या होगा, परवर्स का मतलब अगर आपको पता है तो ही लगा पाओगे, अदरवाइज ये आपका गलत हो जाएगा। परवर्स का मतलब होता है जानबूझकर अगर कोई चीज़ हैपन हो तो उसे क्या बोलते हैं, परवर्स, ठीक है। तो fear and anxiety are perverse form of will. If you dash to do yoga you must dash fear. Line का मतलब समझ गए, अगर आप योगा करना चाहते हैं तो आपको फियर से क्या करना पड़ेगा, फियर को, डर को क्या करना पड़ेगा, दूर करना पड़ेगा, ठीक है। तो चाहने के लिए वांट चाहिए और दूर करने के लिए हमें कुछ ऐसा वर्ड चाहिए। तो if you want to do yoga, if you want to do yoga you must dash fear. Fear को आपको छोड़ना पड़ेगा, डर को क्या करना पड़ेगा, आपको छो-, छोड़ना पड़ेगा। तो थ्रो अवे भी हो सकता था, बी अवेयर भी हो सक-, बी अवेयर तो बिल्कुल नहीं होगा। छोड़ने के लिए आपके लिए सबसे बेटर ऑप्शन कौन सा है यहाँ पर, आप पहला ऑप्शन, थर्ड ऑप्शन देखिए, get rid of. Get rid of मतलब क्या होता है, छुटकारा पाना, है ना। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी।
ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 79 पे हम लोग आते हैं। Fear is always a feeling to be dash because what you fear is just the thing that is dash to come to you. ये बहुत अच्छी लाइन लिखी हुई है, ठीक है ना, ये आपको थोड़ा सा ध्यान देना। कह रहा है fear is a always a feeling to be dash, ये एक ऐसा डर है जिसे आपको क्या करना चाहिए, इग्नोर करना चाहिए। ठीक है, फियर एक ऐसा डर है, तो फियर एक ऐसी चीज़ है जिसे आपको क्या करना चाहिए, इग्नोर करना चाहिए, इसको उससे दूर रहना चाहिए। अदरवाइज़ क्या होगा, अदरवाइज़ ये होगा, अगर आपको किसी चीज़ का फियर है तो वो चीज़ आपके साथ होना ही होना है। जैसे आपने एग्ज़ाम दे दिया, अब आपको डर लग रहा है कहीं फेल ना हो जाए, कहीं फेल ना हो जाए, तो वास्तव में आप क्या हो जाओगे, फेल हो जाओगे। इसीलिए कहते हैं कि डर को हमेशा क्या करना, दूर रखना चाहिए। यही चीज़ यहाँ पे लाइन की बात कर रहा है, ठीक है ना। तो fear is always a feeling to be dash, feeling to be dash, ऐसा मतलब जिसको आप छोड़ देना है, मन में आपने कल्पना किया कि छोड़ देना, तो आर्ग्यू नहीं करना है। 79 आर्ग्यू नहीं करना है, रिफ्यूज़ भी नहीं होगा, डिनाई भी नहीं, अब मना नहीं, कोई चीज़ आपको प्रपोजल होता तब डिनाई करते हैं, रिजेक्ट कर देना है। कि मन में अगर आपके क्या है डर आए तो उसे क्या कर देना है, रिजेक्ट कर देना है। क्यों? Because what you fear is just the thing that is dash to come, जो आपके साथ होने वाला है। अब यहाँ पे ग्रामर का एक स्ट्रक्चर दिया है, पॉसिबिलिटी के लिए जो यूज़ करते हैं। पॉसिबिलिटी के लिए अगर आपने ग्रामर पढ़ा होगा, is like to, is likely to plus verb की first form, is likely to plus verb की फर्स्ट फॉर्म का मतलब होता है जो चीज़ आगे हैपन होने वाला होता है उसके लिए इस, इस स्ट्रक्चर का प्रयोग करता है। तो यहाँ डायरेक्ट ग्रामर का प्रयोग कर दिया है, तो हम लोग ज़्यादा कुछ नहीं करेंगे, बस लाइकली यहाँ पे खोजेंगे किस ऑप्शन में है, कौन से ऑप्शन में है, फर्स्ट ऑप्शन में। Is likely to का मतलब ऐसी चीज़ आगे होने वाली है, is likely to come to you, ठीक है। तो अगर आपको किसी चीज़ का डर है तो जाहिर सी बात है वो आपके साथ होने की संभावना बनी रहेगी। आगे फियर को हम लोग बढ़ाते हैं। Fear dash the object of fear, तो डर क्या करता है, जिस चीज़ का डर होता है उसे क्या करता है, अट्रैक्ट करता है। जैसे अगर आप किसी चीज़, किसी, अ, लंबे स्पेस को जंप कर रहे हो और आपको डर है कि आप गिर जाओगे, तो वो जो है फियर आपका जो है वो गिरने पे ही आपको अट्रैक्ट करेगा। क्या करेगा उसको, अट्रैक्ट करेगा, ठीक है। तो 81 में आपके क्या हो जाएगा, फियर इनवाइट नहीं, इनवाइट नहीं देगा, एक्टिवेट भी नहीं करेगा, अवॉइड तो बिल्कुल नहीं हो सकता। क्या होगा आपका यहाँ पे, attracts. Fear attracts the object of fear, ठीक है। लाइन वहाँ पे समाप्त हुई। अगला line, unhappiness dash the strength, और अगर आप खुश नहीं हैं तो वो आपके पावर को क्या करेगा, कम कर देगा, ठीक है। तो कम करने जैसा कोई मीनिंग हमें यहाँ पे चाहिए, तो एक ऑप्शन बहुत आसान सा दिया है, वीकेंस। वीकेंस मतलब आपके स्ट्रेंथ को क्या करेगा, वो वीक कर देगा। सप्रेस कोई नहीं, स्ट्रेंथ को सप्रेस नहीं यहाँ पे करेंगे, एलिमिनेट भी नहीं करेंगे, इनएक्टिवेट भी नहीं, तो क्या हो जाएगा आपका यहाँ पे, वीकेंस, ठीक है।
This truth is dash the dash for your transformation. और ये ट्रुथ क्या है, ये सत्य की डर ऐसा होता है, ये आपके ट्रांसफॉर्मेशन के लिए क्या है, नेसेसरी है। तो 83 में ऐसा ही कुछ हमें चाहिए। Is a remedy हो सकता था, आंसर नहीं होगा, रीज़न भी नहीं होगा। रेमेडी और की दोनों में से एक चूज़ करना है। अब आप सेंटेंस को एक बार दोबारा पढ़ो और चेक कर लो क्या होगा। This, this truth is, uh, the dash for your transformation, is the remedy for your transformation, is the key for your transformation. ये सत्य आपके बदलाव के लिए क्या है, ज़रूरी है। तो ज़रूरी के लिए यहाँ पे की पॉइंट हम लोग यूज़ करते हैं, कहते हैं ना it's a की पॉइंट, मतलब ये महत्वपूर्ण पॉइंट है। तो रेमेडी यहाँ पे यूज़ करना ज़्यादा सही नहीं होगा, सही क्या होगा आपका, की पॉइंट होगा, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 84 की तरफ। Transfer, the world will not change dash, कह रहा है दुनिया अचानक से नहीं बदलेगी, but it will go forward as rapidly as it can. लेकिन हाँ, जितना तेज़ी से हो सकता है उतना तेज़ी से वो बदलाव होगा, अचानक से बदलाव नहीं हो सकता। तो 84 में कुछ ऐसा वर्ड लेना जो हैपनली अचानक से हो। ठीक है, तो 84 अचानकली एट वंस आपको साफ साफ दिख रहा होगा। वर्ड will, पहला option, world will not change at once, एक बार पढ़ भी लिया करो उस फिलअप के साथ उसको। World will not change at once but it will go forward as rapidly as it can, as it largely can, probably can, possibly can, eventually. क्या लगाएंगे आप? जितना जल्दी वो हो सक कर सकता है, मतलब जितना जल्दी चेंज करने की उसके अंदर क्या हो पॉसिबिलिटी होगी, वो उतना जल्दी उसको क्या करेगा, चेंज करेगा। तो इस तरह से आप कभी भी जब डाउट में फंसा किया करो तो आप बेसिकली सोचा करो कि आप नॉर्मल लाइफ में इसको क्या बोलते हो। ठीक है, कभी भी क्लोज टेस्ट को आप करिए तो आप अपने नॉर्मल लाइफ से उसको क्या करिए, रिलेट करिए। ठीक है, अब जैसे इस सेंटेंस में आपको देखना था प्रोबेबली भी हो सकता था, पॉसिबली भी हो सकता था, लेकिन जब आप बेसिकली सेंटेंस आप सोचो, उस क्लोज टेस्ट को नहीं देखो, आप खुद के लाइफ में देखो, जब आप चीज़ों को बोलते हो कि, अ, जितना जल्दी हो सके उतने जल्दी, मतलब एज सून एज पॉसिबल मुझे इस चीज़ को चेंज करना है, यही तो बोलते हो ना कि प्रोबेबल बोलते हो, एज सून एज पॉसिबल मुझे उसे क्या करना है, चेंज करना है। तो कहीं भी आप इस डाउट में फंसा करो तो आप एक दूसरा सेंटेंस सोचा करो, उसी से रिलेटेड एक नॉर्मल बहुत ईजी सा दूसरा सेंटेंस यूज़ किया करो जो आपके नॉर्मल लाइफ में हैपन होता है, और वहाँ से आप जब रिलेट करोगे तो आप ऑप्शन में डिफरेंस आप क्या करोगे, पता कर लोगे। ठीक है, तो इस तरह से ये 85 क्वेश्चन आपके ख़त्म होते हैं। इसके पास, अ, इसके बाद 15 क्वेश्चन आपका और बचता है जो कि कॉम्प्रीहेंशन सेक्शन से आता है, जो कि बड़ा लेंदी हो जाएगा यहाँ स्क्रीनशॉट वीडियो से कराना, और इजी भी होता है। बेसिकली हर कोई वो उसमें रीड करना है, रीड करने के बाद क्वेश्चन ही आपको लगाना है, कुछ करना नहीं है उसमें। तो वो 15 क्वेश्चन आसान होते हैं, उसमें आप सभी लोग अपना 13 नंबर 14 नंबर जोड़ लीजिए और फिर आप बताइए कि 100 में आपने कितना किया। ठीक है, उसमें आप 13-14 अपना आप जोड़ के चलो, उससे कम आपका उसमें तो नहीं आना है। ठीक है, तो सेट नंबर 2 हम मैं यहाँ पे अब समाप्त करता हूँ। 100 क्वेश्चंस, अ, ख़त्म हुए आपके यहाँ पे। अभी ये जानकारी जिसके बारे में आपको मुझे बताना है, stenographer मिशन 150 मैंने शुरू किया है।
इसके लिए अभी रीजनिंग के भी क्वेश्चंस मुझे कराना है, स्क्रीनशॉट वीडियो से कराना बड़ा आसान नहीं होगा, इसीलिए मैंने एक ग्रुप बनाया हुआ है व्हाट्सएप ग्रुप। व्हाट्सएप ग्रुप पे जुड़ने के लिए आपको अपना नाम और स्टेनो लिख के आपको इस नंबर पे मैसेज करना है, seven three seven nine zero eight nine seven eight four. इस नंबर पे क्या करना है, आपको मुझे मैसेज करना है। बॉयज़ और गर्ल्स का ग्रुप अलग है तो उसमें कोई टेंशन की बात नहीं है, बॉयज़ गर्ल्स दोनों लोग भेज सकते हो, बस्ती के हो या बस्ती के बाहर के हो, कहीं के भी अगर विद्यार्थी हो आप, तो आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करो। उसमें हम लोग डेली डेली एक टाइम फिक्स करेंगे और उस टाइम को फिक्स करने के बाद हम लोग रीजनिंग के पचास क्वेश्चन करेंगे। उस पचास क्वेश्चन के लिए मैं तीस से पैंतीस मिनट का आपको समय दूंगा, उसी समय में आपको करना होगा। फिर हम लोग ग्रुप में ही उसके बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। और साथ में ही मैं जीएस के और करंट अफेयर्स के भी कुछ क्वेश्चन आपको प्रोवाइड कराऊंगा, ठीक है। तो इस ग्रुप में जुड़ने के लिए आपको इस नंबर पर मुझे मैसेज करना है। जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं सभी लोग आज के ही आज मुझे उस व्हाट्सएप पे मैसेज करें और इस वीडियो को, इस मैसेज को अपने व्हाट्सएप स्टेटस पे लगाओ। जितने लोग भी इस वीडियो को देख रहे हैं, जिनको ये वीडियो अच्छा लग रहा है, अपने स्टेटस पे इस मैसेज को लगाइए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग ग्रुप में जुड़ें, क्योंकि जब ज़्यादा से ज़्यादा लोग रहेंगे, stenographer के स्पेशली रहेंगे, तो कंपटीशन भी अच्छा बनेगा, ठीक है। और जब कंपटीशन होगा तभी आपको करने में मज़ा आएगा, ठीक है। तो आज के ये कुछ वोकैब्स जो आपको लिखने हैं, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और वोकैब्स में ये जो डेली आपको दे रहा हूँ, ये आपको डेली सॉल्व करने हैं, आ, लिखना है। लिखने के बाद एक बार पढ़ना है और एक बार आपको क्या करना है, हाथ रख के पढ़ना है। पहले लिख लो, एक बार उसको रीड करो, फिर हाथ रख के रीड करो, फिर एक बार रीड करो, फिर एक बार हिंदी वाली मीनिंग पे ऐसे हाथ रख लो और फिर उसको रीड करो। इस तरह से रीड करोगे तो बस चार से पाँच रीडिंग में आपको देखना वोकैब सारे याद हो जाएंगे। और ये सारे वोकैब्स आपको याद होने ही चाहिए। नहीं याद है तो फिर आपके लिए बड़ा ही क्या होगा, समस्या वाली बात है। इंग्लिश में पचासी प्लस आप नहीं जा पाओगे फिर, ठीक है। चलो आज के लिए इसमें इतना ही। अब कल फिर हम लोग मुलाकात करेंगे सेट नंबर थ्री के साथ। आशा करता हूँ कि यह वीडियोस आपको समझ में आ रहा होगा, और अगर समझ में आ रहा है तो कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करते रहिए। और फिर मैं एक बार कहूँगा, वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहिए, जितना ज़्यादा हो सके लोगों तक पहुँचाइए और इस मैसेज को अपने स्टेटस पे लगाइए, ठीक है। चलिए आज के लिए इसमें इतना ही, धन्यवाद, फिर मुलाकात होगी। Have a good day, take care.